Palkon Ki Chhaon Mein 1977 में बनी हिंदी भाषा की ड्रामा फिल्म है, जिसका निर्माण नरीमन बारिया और ए. खलिया ने नव संपत्ति प्रोडक्शंस के बैनर तले किया और मेराज ने इसका निर्देशन किया। फिल्म में राजेश खन्ना और हेमा मालिनी ने अभिनय किया है, जबकि जितेंद्र ने विशेष भूमिका निभाई है और संगीत लक्ष्मीकांत प्यारेलाल ने दिया है। बॉलीवुड गाइड कलेक्शन में इसे आलोचकों से पाँच में से चार स्टार मिले। रवि एक पढ़ा लिखा बेरोजगार लड़का है। उसकी माँ प्रतिमा देवी चाहती है कि उसका बेटा नौकरी करे। एक दिन रवि अपने पिता की पेंशन लेने डाकघर जाता है और पोस्टमास्टर उसे नौकरी का उम्मीदवार समझ लेता है। एक सुखद बातचीत के बाद पोस्टमास्टर रवि को पोस्टमैन की नौकरी का प्रस्ताव देता है और वह खुशी खुशी स्वीकार कर लेता है। नतीजतन रवि को नौकरी के लिए सीतापुर नामक गांव जाना पड़ता है। वहां वह मोहिनी को हमेशा एक पत्र का इंतजार करते हुए पाता है। आखिरकार रवि और मोहिनी दोस्त बन जाते हैं। गांव में एक बूढ़ी औरत रहती है जिसने बंटवारे में अपने बेटे को खो दिया था और तब से वह पागल हो गई है। रवि और मोहिनी की दोस्ती बढ़ती है और रवि को मोहिनी से प्यार हो जाता है। तांगा चलाने वाले नाथू की रवि और मोहिनी में गहरी दिलचस्पी है। एक दिन मोहिनी रवि से उसका नाप मांगती है ताकि वह उसके लिए स्वेटर बुन सके। रवि को गलतफहमी हो जाती है कि मोहिनी उससे प्यार करती है। दूसरे दिन मोहिनी रवि से नाराज हो जाती है कि वह उसके लिए कभी कोई चिट्ठी नहीं लाता। अगले दिन रवि मोहिनी को प्रपोज करते हुए एक चिट्ठी लिखता है और उसे सौंप देता है। अचानक मोहिनी उसे बताती है कि वह इस चिट्ठी का इंतजार कर रही थी क्योंकि यह उसके पति की है। रवि का दिल टूट जाता है। फ्लैशबैक में दिखाया गया है कि मोहिनी एक सैनिक से प्यार करती है जिसका नाम भी रवि है।